हेलो फ्रेंज आज की रेसीपी एक्तम यूनिक है और साथ ही में भरपूर वेजिटेबल के साथ भी है जो बच्चे और बड़े दोनों को ही टेस्ट फुल लगेगी बाहर से क्रिस्पी अंदर से एक्तम सॉफ्ट सॉफ्ट एसा कुजरत स्पेशल हांडवा जो हम आज बनाए सुची से अगर यह रेसीपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज हमारी चैनल को लाइक कीजे शेयर कीजे और सब्सक्राइब करें तो चलो बरपूर वेजिटेबल के साथ हांडवा बनाना स्टार्ट करते हैं ले स्टार्ट यहां पे हमने सबसे पहले सुची को और तहीं को ऐसे रात भर बिगो के रख दिया था फ्रिंस यहां पे आप समय कम हो तो आप इसको दो तिन गंटे के लिए भी बिगो के रख सकते हैं फ्रिंस यहां पे दहीं खटा होना चाहिए आज हम बरपूर वेजिटेबल के साथ बना रहे हैं तो सबसे पहले हम मीडियम साइज का ऐसा ग्रेटर हो उसके साथ ही हम ऐसे ग्रेट करेंगे सबसे पहले हमने गाजर को ऐसे ग्रेट कर लिया है अब हम लोकी को भी ऐसे ग्रेट कर लेंगे फ्रिंस बीच का पार्ट हो लोकी का वो हम ग्रेट नहीं करेंगे उसको हम रिमू कर लेंगे अब हम डालेंगे हरे मतर वेजी टेबल की कॉंटिटी आपके अनुसर कम या जाधा कर सकते हैं, यहां पे हमने हरे मतर, लोकी और गाजर को ऐसे ले लिया है, यहां पे हमने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है, जिसमें हमने सुजी को एट कर दिया है, अब हम एट करेंगे सबचियों को, फिर्च आप डालेंगे खुब सारा हराधनिया, यहां पे हमने फ्रोजन कोन ले लिया है, आपके पास फ्रेश कोन हो तो वो भी एट कर सकते हैं, अब डालेंगे स्वाधनुसर नमक, हाफ स्पुन डालेंगे हल्दी पाउडर, हाफ स्पुन से थोड़ा कम डालेंगे हिंग, अगर आपक से आप एक बार इसको खिला के देखिए, बहुत ही टेशफुल तो लगता ही है, साथी में हेल्दे भी उतना ही हो जाता है, अब हम सारी सामगरियों को ऐसे मिला लेंगे, इसमें हमें अलग से पानी एट करना नहीं है, यह हमारे लोकी और वेजिटेबल जो हमने डाले हैं, उसका ही पानी निकलेगा, तो यह हमारा बेटर बराबर मात्रा में हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, हमारा बेटर का कैसा है, ना ही बहुत गाड़ा, ना ही बहुत पतला, बिल्कुल इसी प्रकार का होना चाहिए, अब हमारा हांडवा और भी टेशफुल लगे इसके लिए अब हम तड़के की तैयारी कर रहे है, चार से पांच चमण डालेंगे तेल, अब हम एट करेंगे, राई के दाने, जीरा, जैसे ही राई और जीरा क्रेकल हो जाए, तो अब हम घेस को ओफ कर देंगे, और अब हमने डाला है तेल, सफेद तली है फ्रेंस, अंदर से एक जब भी ठंडा भी हो जाएगा, तो मोईस्चर उसका बना रहेगा, वो ड्राय ड्राय हमें नहीं लगेगा, क्योंकि आज हम बना रहे हैं सुची का हंड़वा, इसलिए फ्रेंस, यह प्रकार से करेंगे, तो बहुत ही टेस्ट पुल तो लगता ही है, साथे मे इसने एड करना है, कुकिंग सोडा, इसलिए जैसे जैसे हम बनाते जाएंगे, वेसे ही हम बेटर में डालते जाएंगे, कुकिंग सोडा, एक साथ बिल्कुल भी हम एट नहीं करेंगे, कुकिंग सोडा को, यहां पर हमने दो पींच जैसे कुकिंग सोडा ले ली है, अब हम उपर से डालेंगे लेमन का जूस एकी डायेक्शन में अब हम मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे यहाँ पे हमने एक पेन ले रहा है जिसने हम डालेंगे चार से पांच चमच बर के तेल अब हमने डाला राई, जीरा, जैसे ही राई और जीरा क्रेकल हो जाए तो उसमें हम डालेंगे फिंग और थोड़ा से डालेंगे तिल अब हमने जो गोल्ड रटी किया है उसको हम एड़ कर देंगे यहां पे हमारी केस के आंच लो ही है लो फ्लम पे ही अब हम इनको पकाएंगे पहले ऐसे इकवली कर लेंगे उपर से थोड़ा सा अब ढग कर करीबन दस मिनिट के लिए लो फ्लम पे ही पकाएंगे यहां पे पकाते हुए हमें करीबन दस मिनिट हो गई है आप देख सकते हैं उपर से थोड़ा सा ट्राय भी हो गया है बिल्कुल इसे प्रकार का होना चाहिए अब हम बिल्कुल सावधानी से ऐसे पलटा लेंगे और लो फ्लम पे फिर से हम ढग करीबन पांच मिनिट के लि पूरा क्लेन नी करता है मतलब कि यह हांडवार रेडी है बर्पूर वेजिटेबल के साथ बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सौट सौट ऐसा हांडवार रेडी है जिसको हमने लिया है हरी चटनी और टमेटो केचप के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग